हे गाइस, सो मैं आज जो वीडियो लेके आई हूँ वो फाउंडेशन के ऊपर है। सो आप कैसे फाउंडेशन को यूज़ करेंगे तो आपको फ्लॉलेस बेस मिलेगा। सो यहाँ पे फेस को क्लीन करने के बाद यहाँ पे मैंने लिप बाम यूज़ किया है और अब मैं यहाँ पे primer यूज़ कर रही हूँ। Primer की जगह आप एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे primer यूज़ कर रही हूँ। ये ब्लू हेवन का primer है और सिलिका सिलिकन बेस primer है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। सो, हम लोग जब primer यूज़ करते हैं तो उसमें दो तरह के primer होते हैं। एक क्रीम बेस होता है जो कि नॉर्मल टू ड्राई स्किन वालों के लिए अच्छा है, बट अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप सिलिकन बेस primer यूज़ करें। ये हमारे पोर्स को फिल करता है ताकि अगर आप उसके बाद फाउंडेशन लगाते हैं तो आपका जो बेस है वो एकदम इवन मिलता है, जिससे आपको फाउंडेशन ब्लेंड करने में ईजी होती है और आपकी बेस भी बहुत अच्छी होती है। सो फाउंडेशन को यूज़ करने के बाद यहाँ पे मैंने faces Canada का primer लिया है। ये वेटलेस मैट फिनिशिंग फाउंडेशन है जो कि बहुत ही अच्छा वाला फाउंडेशन है और इसका कवरेज भी बहुत ज़्यादा अच्छा है जो कि मैं आपको यूज़ करके बताऊंगी। सो फाउंडेशन को यूज़ करने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे थोड़ा सा फाउंडेशन ले लिया है और उसके बाद उसको फिंगर की हेल्प से मैं पूरे फेस पे यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ, छोटे छोटे डॉट्स बना रही हूँ और उसके बाद मैं इसे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड करूँगी। सो, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है जो जब भी आप अपने फाउंडेशन को यूज़ करें और ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करें तो उसे अच्छे से गीला कर ले और उसके बाद सारा पानी निचोड़ ले और उसके बाद ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है तो फिर आप यूज़ करें। आप चाहे तो ब्रश की हेल्प से भी कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अपने फाउंडेशन को ब्लेंड करूँगी। सो, इसे वेट करके मैंने ले लिया था और अब मैं इसे डैप डैप करके पूरे फेस पे अप्लाई करूँगी। सो, जब भी आप फाउंडेशन को ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से आप ब्लेंड करते हैं तो आपको बिल्कुल भी रगड़ना नहीं है, उसको एकदम डैप डैप करते हुए जिस तरह से मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ आपको उसी तरह से आपको करना है। इससे आपका जो फाउंडेशन है वो बहुत अच्छा कवरेज देता है, आपको इवन बेस मिलता है। आप चाहे तो ब्रश की हेल्प से भी अगर आप कंफर्टेबल है तो कर सकते हैं, बट मैं कहूँगी अगर आप बिगनर हो तो आप ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से करें। देख सकते हैं दोनों में कितना डिफरेंस है। यहाँ पे फाउंडेशन जिस तरफ लगा हुआ है उसका कवरेज देख सकते हैं आप। सो, बहुत ज़्यादा अच्छा ये है मैट फाउंडेशन है। सो, अगर आप चाहें तो दूसरा कोई ब्रांड का भी फाउंडेशन यूज़ कर, कर सकते हैं, लेकिन जो भी फाउंडेशन आप यूज़ करते हैं तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि ब्यूटी ब्लेंडर को वेट करके उसे डैप डैप करते हुए ही यूज़ करें। इसके अलावा अगर आप बोलेंगे जो फाउंडेशन किसी किसी का काला पड़ जाता है तो आप अपने फेस के स्किन टोन से एक शेड लाइट फाउंडेशन यूज़ करें ताकि फाउंडेशन ऑक्सीडाइज होने के बाद आपके स्किन टोन का हो जाए, इससे आपका फाउंडेशन काला नहीं दिखेगा। सो, जब भी आप फाउंडेशन यूज़ करें आप उसे फेस के साथ साथ नेक पे और अपने ईयर पे भी अप्लाई करें। इससे होता है क्या, जो कभी-कभी अगर हम लोग इसे स्किप कर देते हैं तो हमारा फेस का और नेक का कलर बहुत अलग दिखने लगता है और जो कि बिल्कुल अच्छा नहीं दिखता है। तो आप फेस के साथ साथ नेक पे भी अप्लाई करें फाउंडेशन। देन यहाँ पे मैंने कॉम्पैक्ट लिया है, ये ओरिफ्लेम का कॉम्पैक्ट है, इसे मैं ब्रश की हेल्प से पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी। सो, अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप कॉम्पैक्ट यूज़ करें, अदरवाइज़ आप लूज़ पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं।
सो, किसी किसी का फाउंडेशन बहुत ज़्यादा केकी दिखने लगता है। इसका रीज़न ये होता है कि ब्यूटी ब्लेंडर को वेट करके यूज़ नहीं किया जाता है। जब भी आप ब्यूटी ब्लेंडर को वेट करके यूज़ करेंगे तो ऐसी प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी। और अगर आपको स्वेटिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा रहती है, आपका मेकअप बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग नहीं रह पाता है, तो आप जब भी फाउंडेशन यूज़ करें ब्यूटी स्पंज में थोड़ा सा मेकअप फिक्सर स्प्रे करके और उसके बाद आप ब्यूटी स्पंज को यूज़ करें। इससे आपका जो फाउंडेशन है वो बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग रहता है, आपका मेकअप भी बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग रहता है और स्वेटिंग की प्रॉब्लम अगर होती भी है तो आपका मेकअप जो है वो जल्दी निकलता नहीं है। तो ये छोटे छोटे टिप्स को आप फॉलो करके अच्छा खासा मेकअप लुक क्रिएट कर सकते हो और long lasting makeup look create कर सकते हो। सो यहाँ पे मैंने दिखाया है कि आप कोई भी फाउंडेशन के ज़रिए आप कितना अच्छा मेकअप बेस रेडी कर सकते हैं और फ्लॉलेस बेस पा सकते हैं। सो, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर मुझे कमेंट के ज़रिए बताइएगा और आपको वीडियो ज़रा से भी हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे। तो मिलती हूँ एक ऐसे ही अच्छे खासे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।